हेलो एवरीवन, जय हिंद, नमस्कार, welcome you all to mission competition. आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Mission Competition के ऊपर में। आप सभी को राधे राधे, जय श्री राम। सो देखिए, रेलवे का एक और नया वैकेंसी का अनाउंसमेंट कर दिया गया और ये ट्वेल्थ लेवल का ये वैकेंसी होने जा रहा है। अभी आप सब जान रहे होंगे, देखिए एएलपी का जो है फॉर्म फिल हो रहा है, ठीक है। पंद्रह तारीख से फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो गया है, उन्नीस फरवरी तक फिल होगा, आप सभी ये जान रहे हो, तो वो चल रहा है। अब जो है ये वैकेंसी आने वाला है, ये टेक्नीशियन का है। अच्छा, आप लोग बोलोगे भाई ये अलग से क्यों आ रहा है? पहले तो एएलपी और टेक्नीशियन का इकट्ठे आता था वैकेंसी, मोटा मोटी सबका जो है एग्जामिनेशन ये सब कुछ एक, एक जैसा होता था, लेकिन अलग क्यों आ रहा है? अब देखिए, पहले इकट्ठे आता था लेकिन अब अलग अलग दिया जा रहा है, वो गवर्नमेंट जाने क्यों दिया जा रहा है। बट ध्यान रखिएगा, इसमें नाइन थाउजेंड के आसपास, नौ हज़ार के आसपास ये पद बताए जा रहे हैं। अब अगेन एएलपी वाला आप सब जान रहे होंगे, पाँच हज़ार नौ सौ छियानवे के आसपास वहाँ पे पद पे रिक्रूटमेंट निकला था, और जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा गुस्सा और आक्रोश था स्टूडेंट्स के मन में कि भाई ऑल इंडिया पैन लेवल का जॉब है और इतना कम वैकेंसी, ये एक तरीके से ऊँट के मुंह में जीरा के बराबर है। अगेन जो टेक्नीशियन का जो दिया जा रहा है, यहाँ पे देखिए नौ हज़ार जो है यहाँ पे सीटें दी जा रही है, नाइन थाउजेंड सीटें दी जा रही हैं। ये भी एक तरीके से कम ही है, बट मैं फिर से यही बोलूँगा कि देखिए कुछ होना ना होने से ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। एक टाइम वैकेंसी बिल्कुल ही नहीं आ रही थी, अभी आ रही है, आपको एक सीट की ज़रूरत है, आप उस पर कॉन्सेंट्रेट करिए। खैर सीट तो कम है, कंपटीशन टफ होगा, लेकिन लगना तो पड़ेगा। चलिए एक बार ऑफिशियल नोटिस देख लीजिए, उसके बाद आगे हम लोग बात करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, देखिए यहाँ पे आपके सामने ऑफिशियल नोटिस रहा, government of India, ministry of railways, railway recruitment board, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए C N N central number जो है यहाँ पे two oblique two thousand twenty four है। ए एल पी वाला जो आया था वो देखिए यहाँ पे जीरो वन वहाँ पे नोटिस नंबर के आगे लिखा हुआ था, ठीक है। ये दूसरा जो है वैकेंसी दे रहा है रेलवे, इसलिए जीरो टू लिखा हुआ है, ठीक है। Recruitment of technicians tentative timeline. अब देखिए tentative number of vacancies about nine thousand, यहाँ पे देखिए इन्होंने ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया है, टेंटेटिव है ये, ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे ऐड भी हो सकता है, घटने का चांसेस कम है लेकिन ये ऐड भी हो सकता है। अबाउट नाइन थाउजेंड है तो इससे ऊपर ही जाएगा, कम नहीं रहेगा, इतना बात ध्यान रखिएगा। देखिए publication of notification in employment news February 2024, आ, जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ जो रहता है, जो एक तरीके से एक अखबार आता है उसमें भी निकला हुआ था, ठीक है। फरवरी में जो है नोटिफिकेशन आपको देखने मिल जाएगा, ये बिल्कुल ऑफिशियली ये सब कुछ आपको डिक्लेयर किया जा रहा है। Submission of online application March April में स्टार्ट हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट देखिएगा, जो एग्जामिनेशन होगा वो सीबीटी मोड का होता है, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, और tentatively schedule to be held between October और दिसंबर, ठीक है। अक्टूबर से दिसंबर के बीच में जो है ये एग्जामिनेशन कराया जा सकता है। Short list for document verification will be released February 2025। तो बेसिकली अगर एक तरीके से बोले तो देखिए 2025 तक जो है मार्च अप्रैल तक मोटा मोटी इसकी चीज़ें जो है सॉर्ट आउट कर ली जाएंगी, ठीक है। अब यहाँ बोला जा रहा है देखिए please note the centralised employment notice for the next cycle of recruitment of the post of technician is provisionally planned for issue in April 2025, ठीक है। अब यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया गया है centralised employment notice for next cycle of recruitment of the post technician is provisionally planned in April 2025। तो अभी ये आपका 2024 में टेक्नीशियन का ये जो वैकेंसी आया है और यहाँ पे क्या बोला जा रहा है 9000 के आसपास जो है टेंटेटिव पोस्ट है। अब ये सेम टेक्नीशियन का पोस्ट नेक्स्ट देखिए 2025 में अगेन अप्रैल में ये प्लान्ड है, तो अप्रैल में ये आ सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अच्छा, इसका क्या रहता है जो है आपको क्या बोलते हैं क्वालिफिकेशन क्या रहता है टेक्नीशियन के लिए, अगर उसकी हम बात कर ले तो एक बार देख लीजिए यहाँ पे। तो देखिएगा यहाँ पे आप होने चाहिए टेंथ पास होने चाहिए, एटलीस्ट टेंथ पास या मैट्रिकुलेशन का इक्विवेलेंट आपके पास डिग्री होना चाहिए, ठीक है। एस एस एल सी प्लस या आई टी आई का डिग्री होना चाहिए किसी भी रिकग्नाइज इंस्टीट्यूट से भारत के, ध्यान रखिएगा इंडिया के। क्लियर क्लियर। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ये टेक्नीशियन ग्रेड थ्री का जो रहता है उसका ये रहता है, या तो फिर आप टेन प्लस टू किए होने चाहिए पीसीएम से, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में आप ये किए होने चाहिए। तो बेसिकली जो टेक्नीशियन का जो ये जॉब रहता है इसका क्वालिफिकेशन वगैरह यही रहता है। तो बहुत ठीक ठाक हम बोलेंगे, ओके ओके टाइप का ये जो है बहाली आने जा रहा है। अगर आप लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं, बारहवीं पास अगर आप हैं तो बिल्कुल लग जाइए तैयारी में। फरवरी में जो है आपको इसका जो है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ भी अब देखने मिल जाएगा। कल से फरवरी स्टार्ट हो गया और एम्प्लॉयमेंट समाचार जो आता है उसमें दिख जाएगा। मार्च अप्रैल में आपका जो है ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। सो सब कुछ प्लान्ड है, आप भी प्लान करके पढ़ाई करिए और इस बारी जॉब ले लीजिए। जय हिंद।